Byju's The Learning App and 2Yum co-presents Breaking Point Indian Submariners. Co-powered by VIP Skybags, Woodland and Toyota.
तो आज हम बेसिक चीज पर बात करेंगे। सबसे पहले आपको सीखना है कि सबमरीन डाइव कैसे करती है, यानी पानी में कैसे जाती है और ऊपर कैसे आती है। इसकी वजह आप सबको मालूम होनी चाहिए। आप सब ने तो
सबमरीन के काम करने में फिजिक्स के कई प्रिंसिपल्स शामिल होते हैं। एक सबमरीन 800 फीट की गहराई तक डाइव कर सकती है, यानी कि एक ओलंपिक पूल के मुकाबले 86 गुना ज्यादा गहराई। सबमरीन में इंटरनल और एक्सटर्नल बैलेस्ट टैंक्स होते हैं, जिसमें तब एयर भरी जाती है जब सबमरीन पोर्ट यानी पानी पर होती है। जब इसे डाइव करना होता है तब बैलेस्ट टैंक्स में पानी भर दिया जाता है, जिससे ये पानी के अंदर उतना ही जाए जितनी गहराई पर इसे चलना होता है। डाइविंग प्लेन्स की मदद से सबमरीन पानी में ऊपर या नीचे जाती है और पीछे का रडर सबमरीन को दाएं या बाएं मुड़ने में मदद करता है और प्रोपेलर से ये आगे बढ़ती है। ऊपर जाने के लिए कंप्रेस्ड एयर की मदद से बैलेस्ट टैंक से पानी को निकाल दिया जाता है, जिससे सबमरीन हल्की हो जाती है और सतह पर आ जाती है।
पानी के नीचे का एनवायरनमेंट स्पेस से भी ज्यादा खतरनाक है। सबमरीनिंग बाकी सभी कामों से अलग है, क्योंकि वॉल्व के बस गलत मूव करने से या फिर किसी और पार्ट के गलत मूव करने से सबमरीन पानी में डूब सकती है। आर्मी में कहते हैं जो ऑफिसर कहे वही करो, एयरफोर्स में कहते हैं ऑफिसर फ्लाई करेंगे आप सपोर्ट करेंगे, लेकिन navy में कहते हैं कि हम साथ डूबेंगे। हरमन ध्यान से सुन रहे हो ना? देखो इसे हल्के में मत लेना, क्योंकि बहुत जल्द ओरल टेस्ट होने वाला है। तो मन लगाकर पढ़ो और उस ओरल टेस्ट के मार्क्स डिसाइड करेंगे कि तुम सबमरीन में जाने लायक हो या नहीं। आज के लिए इतना ही, thank you.
पानी के अंदर का जो एनवायरनमेंट है, यानी अंडर वाटर, वो स्पेस से भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। और वो सुनकर मेरे तो होश ही उड़ गए थे। मेरा तो एक्चुअल ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, क्योंकि जब मैं यहाँ आया था तो मेरे दिमाग में था कि मैं एक टीवी शो होस्ट कर रहा हूँ, पर navy में इस चीज़ को कैजुअली नहीं लिया जाता है। वो मुझे हर प्रोसेस के स्टेप्स को फॉलो करना सिखा रहे हैं। आईएनएस सातवाहना में सबसे जरूरी ट्रेनिंग में से एक है कि कैसे सबमरीन से बचकर निकला जाता है। भले ही सबमरीन्स हाई टेक मशीन्स हैं और मशीन्स का खराब होना लाजमी है, इसलिए उसकी तैयारी उतनी ही जरूरी।
Good morning to all of you.
आज बेसिन एक्सरसाइज नंबर 125 करेंगे हम। जैसे सबमरीन में इन केस ऑफ इमरजेंसी यदि आपको एस्केप करना पड़ेगा तो सबमरीन में एस्केप करने के जो दो तरीके हैं मैनुअल एस्केप करने के, कोनिंग टावर से आप एस्केप कर सकते हैं और टारपीडो ट्यूब से एस्केप कर सकते हैं। तो आपको टावर में डालने से पहले बेसिन एक्सरसाइज हम इसलिए कराते हैं कि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए। सबसे पहले आपको सूट पहनना है, आपको असिस्ट किया जाएगा सूट पहनने में।
ये हमारा सूट है इडा 15।
ये कोई आम ऑरेंज सूट नहीं है, ये है क्लासिक रशियन सूट IDA 59, जिसकी मदद से कोई सबमरीनर पानी की सतह तक आकर अपनी जान बचा सकता है।
अभी इसको करो।
Okay, up to shoulder level.
Up to shoulder level.
अच्छा लग रहा है, बहुत चिपचिपा है और मुझे काफी पसीना आने वाला है। बस पानी में अंदर जाने की देर है।
Take long breath. Comfortable? No, no. Very good. Out. In. Out. Comfortable? Very good. Ready for exercise.
Then set और सूट पहनने के बाद में अगेन हम लीक टेस्ट करेंगे। सेफ्टी प्रिकॉशंस, आपको क्या क्या ध्यान रखना है एक्सरसाइज के दौरान। सबसे पहले है do not panic, stay calm and think. Next is breathe from mouth only. आप कोई भी डाइविंग एक्सरसाइज कर रहे हो या एस्केप ट्रेनिंग कर रहे हो, आपको ये ध्यान रखना है कि नाक का यूज नहीं करना है।
ऐसे वक्त में आपको हर चीज़ का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। पानी में जो भी हो रहा है उसकी आवाज़ आपके कानों में पड़ती है और पानी में जाकर कान में दर्द भी होने लगता है क्योंकि पानी का प्रेशर होता है और हमें पानी के प्रेशर को सांस लेके बैलेंस करना है। अब हरमन को दर्द होना शुरू होगा और उसके बाद इसको नाक बंद करके मुंह से सांस लेनी है ताकि प्रेशर सही हो, वरना इसे पूरे वक्त दर्द होता रहेगा। I hope ये इसे अच्छे से कर पाए। Let's hope ये सही सलामत बाहर आ जाए।
Check training. Check training. Training check, sir. Very good. Send training to the right. Send training to the right. Training left bottom coming up, sir. Very good.
Train is on surface sir. Come out sir, out of water. बस एक लंबा स्टेप लीजिए। वेरी गुड, आगे आ जाओ। Now all right, bend down forward. Fine.
Sir गले लग जाओ। <laughs> मेरा सिर हल्का हो गया है और घूम रहा है क्योंकि आज तक मैंने कभी ऐसा महसूस नहीं किया। पूरे वक्त मुझे कानों में पानी की आवाज आ रही थी, पता नहीं क्या हो जाता है। और अब मुझे लग रहा है कि मेरे कानों में दर्द हो रहा है। मैं अपने नाक को ठीक से बंद नहीं कर पाया था क्योंकि मैंने वो समझा ही नहीं। कान में बहुत दर्द हो रहा है। submarine school मेरी उम्मीद से कई गुना मुश्किल है। navy मुझे और बाकी ट्रेनीज को Breaking Point तक ले जा रही है, फिजिकली और mentally.
Good morning class.
Morning sir.
आज हम यहाँ पर गैदर हुए हैं जो ड्राई टीटी है उसको करने के लिए। सबसे पहले हमने बेसन ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया। इन केस कोई सबमरीन डिसेबल हो जाता है तो उसे निकलने के लिए दो रास्ते हैं, एक टावर के थ्रू और दूसरा टीटी के थ्रू, टारपीडो ट्यूब के थ्रू। अगर कोई सबमरीन डिसेबल हो गई तो उसे कैसे निकलते हैं वो हम यहाँ पर आपको प्रोसीजर बताएंगे।
टॉर्पीडो ट्यूब इतना नैरो होता है कि उससे रेंगते हुए आगे निकलना होता है और हम एक ऑरेंज सूट पहनेंगे जो बहुत ही अनकंफर्टेबल होता है। टॉर्पीडो ट्यूब्स या टीटी हर सबमरीन के फ्रंट में बने होते हैं और सतवाहना में एक असली टॉर्पीडो ट्यूब के जरिए हमें ट्रेनिंग दी जाएगी। ये ट्यूब सिर्फ 21 इंच चौड़ा है और 23 किलो का एस्केप सूट पहनकर इससे निकलना बहुत मुश्किल होगा क्योंकि इस सूट के साथ एक ऑक्सीजन सिलेंडर भी है। इस प्रेशराइज्ड ट्यूब के अंदर से गुजरकर हर ट्रेनी को दूसरी तरफ आना होगा।
टीटी के अंदर जो नंबर 1 क्रॉल करते हुए जाता है तो स्टेप बाय स्टेप जाएगा, 1 मीटर क्रॉल करेगा, वहाँ पर स्टॉप हो जाएगा। Take 2 to 3 long breath.
ये सब दिमाग का खेल है। बॉडी ये कर सकती है, पर आपको अपने दिमाग को ये बताना होगा कि ये इम्पॉसिबल नहीं है। आपको शांत रहना है और घबराना नहीं है।
ग्रुप ध्यान दो, if you are in position feeling comfortable give one knock. जैसे ही आपकी तरफ से वन नॉक सिग्नल मिल गया, जो आपका पीछे का डोर है वो क्लोज कर दिया जाएगा। जैसे जैसे हम प्रेशराइज करेंगे, आपको अपने आप को क्लियर करना है ईयर्स को। उसके 3 तरीके हैं। स्लेवा को अंदर ले सकते हो आप लाइक this, उसके बाद जा को हिला सकते हो।
और अगर उस समय भी नहीं होता तो जो गोगल्स है, गोगल्स को प्रेस करके अपने कान को क्लियर कर सकते हो।
इस काम में बेसिकली हमें शांत रहना है और हरमन को वो गलती नहीं दोहरानी चाहिए जो उसने पूल में की थी। इसने कान साफ नहीं किए थे। यहाँ पे अगर इसने कान साफ नहीं किए तो इसके कानों को नुकसान पहुँच सकता है।
जब आप ब्रीथ लेते हो तो लंबा और स्टडी ब्रीथ करना है, शॉर्ट डॉग ब्रीथ नहीं करना। डॉग ब्रीथ लोगे तो क्या होगा, हाइपोक्सिया होने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
अगर आप घबरा जाते हैं तो हो सकता है कि किसी और को नुकसान हो। तो अगर आप 2 या 4 लोग हैं तो आपको एक दूसरे की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है।
हाय गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सबके साथ शेयर कीजिए। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए veer by discovery पे, और आपको बदले में मिलेगा एक सैल्यूट।